नमस्ते कुगविद नीलम चैनल में आपका स्वागत है आज हम छेना बनाएंगे जिसे रसगुला, रस्मलाई, राजबोग, संदेश इसके इलावा और भी छेने की मिठाई बनाने में इस्तमाल करते हैं तो चलिए छेना बनाना शुरू करते हैं दूद को गैस पर उबलने क के लिए रखेंगे हमने पैकेट वाला गाय का दूद लिया है अब गैस बंद कर देंगे और दूद को थोड़ा ठंडा होने देंगे दो-तीन चमच विनेगर में थोड़ा पानी मिलाएंगे विनेगर वाला पानी थोड़ा थोड़ा करके दूद में मिलाएंगे और दूद को चलाते जाएंगे हमारा दूद फट गया है छेना और पानी अलग-अलग हो गए है अब छलनी के ऊपर मलमल का कपड़ा रखेंगे और छेने को चान लेंगे अब ठंडे पानी से छेने को दो लेंगे हमने छेने को अच्छी तरह दो दिया है अब इसमें से पानी अच्छी तरह निकाल देंगे और छेने को दस से पंदरे मिनिट के लिए रख देंगे पंदरे मिनिट बाद इसे कपड़े से निकालेंगे हमारा छेना तैयार है अगर आपको यह वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक कीजिए शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नई रेसिपी के नोटिफिकेशन के लिए पहला आइकन को जरूर दबाईए झालेंगे